How to fix Karur Vysya Bank e book app not responding and black screen problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है Karur Vysya Bank e book app का ये प्रॉब्लम सॉल्व कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको इस ऐप के अंदर पे इस तरह का कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी इशू हो जाते हैं तो क्या सॉल्यूशन करना है, कैसे आपका प्रॉब्लम सॉल्व होगा, यही मैं आपको बताने वाला हूँ। ठीक है, ऐप के अंदर पे जब भी इस तरह के प्रॉब्लम होते हैं तो दोस्तों हमें काफ़ी दिक्कतें हो जाते हैं ऐप चलाने में, और साथ ही साथ ये जो प्रॉब्लम का इम्पेक्ट है वो आपके मोबाइल पे भी हो जाते हैं। ठीक है, जैसे कि मान लीजिए फॉर एग्जांपल आपका ऐप ब्लैक स्क्रीन हो रहा है, तो यहाँ पे क्या होगा, आपका मोबाइल ही ब्लैक स्क्रीन प्रॉब्लम फेस करेगा। जैसे कि मान लीजिए मोबाइल ऐप लैग करे तो मोबाइल भी लैग कर जाएगा। ठीक है, तो इसीलिए दोस्तों इस तरीके का प्रॉब्लम सॉल्व करना ज़रूरी है। तो क्या करना चाहिए, क्या सॉल्यूशन करना है, वो सब कुछ आपको इस वीडियो पे ही पता चलेगा। और दोस्तों इस वीडियो पे मैं आपको कम से कम चार से पाँच सॉल्यूशन बताऊंगा, जिसको फॉलो करते हुए अब अपना Karur Vysya Bank e book app का प्रॉब्लम सॉल्व कर सकें। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा, और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं कैसे हमें सॉल्यूशन करना है। सबसे पहले आप मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए। रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों एक बार चेक करके देख सकते हैं, क्योंकि कई बार एक सिंपल सा रिस्टार्ट हमारे प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर देते हैं। तो अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं तो ठीक है, लेकिन मान लीजिए अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है आप रिस्टार्ट के बाद, तो आपको जाना है प्ले स्टोर, ऐप को सर्च कर देना है K V B e book app, यानी कि Karur Vysya Bank e book app. Search करने के बाद आपको ऐप अपडेट कर देना है। अपडेट इसलिए करना है क्योंकि आपका बग प्रॉब्लम और साथ ही साथ आपका ऐप डेटा क्रश प्रॉब्लम या फिर ऐप डेट ऐप डेटा जो है यहाँ पे करप्टेड प्रॉब्लम हो गया, क्रैश प्रॉब्लम हो गया, और साथ ही साथ आपका ऐप अगर मिसबिहेव कर रहा है तो वो सारे प्रॉब्लम आप अपडेट के थ्रू फिक्स कर सकते हैं। ठीक है, तो मेक श्योर आप यहाँ पे अपडेट करें ऐप को। अपडेट करने के बाद दोस्तों आप मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए। रिस्टार्ट करने के बाद एक बार चेक करके देखिए, अगर आपका प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाते हैं तो ठीक है, और किसी किसी का जो प्रॉब्लम है वो अपडेट के थ्रू कम्प्लीटली फिक्स भी हो जाते हैं। तो अगर आपका प्रॉब्लम अपडेट से फिक्स हो जाते हैं तो ठीक है, अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते तो आपको दोस्तों जाना है सेटिंग पर। सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे सर्च कीजिए ऐप एंड नोटिफिकेशन। यहाँ पे दोस्तों आपको app and notification, manage app, install app, app management, app manager, apps करके ऑप्शन मिल सकते हैं। तो उसमें जाके आपको K V B e book app search करना है, फोर्स स्टॉप कर देना है। उसके बाद स्टोरेज एंड कैश पर जाए, क्लियर स्टोरेज और ओके कीजिए। ये करने के बाद दोस्तों आपको परमिशन पे जाना है, एक ही परमिशन है, बस अलाउ कर दे। उसके बाद बैक कीजिए, मोबाइल डेटा एंड वाईफाई पे जाइए। मेक श्योर आपका mobile data and wifi access रहे, डिसेबल नहीं होना चाहिए किसी तरीके से भी। उसके बाद आपको बैक करना है, बैक करने के बाद मोबाइल को रिस्टार्ट करना है एंड देन ऐप में जाइए, ओपन कीजिए, चेक करके देखिए, चला के देखिए, सॉल्व हो चुका होगा आपका प्रॉब्लम। कई लोगों का जो प्रॉब्लम रहते हैं दोस्तों वो इतना में कंप्लीट तरीके से सॉल्व हो जाते हैं। तो अगर आपका भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं तो ठीक है, लेकिन बाय एनी चांस अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो पाते तो फिर क्या करना है। तो दोस्तों प्ले स्टोर पे जाए, अनइंस्टॉल बटन पे क्लिक करें, अनइंस्टॉल कर दें। उसके बाद बैक कीजिए, जाइए setting and then scroll down करके सिस्टम पर जाइए एंड चेक कीजिए आपका सिस्टम अपडेट। मेक श्योर आपका सिस्टम अप टू डेट रहे, यानी कि आपका सॉफ्टवेयर, तो सॉफ्टवेयर वगैरह अपडेट चेक करें, अगर चाहिए तो अपडेट कर दीजिए। उसके बाद ऐप को रीइंस्टॉल कर सकते हैं। जैसे ऐप रीइंस्टॉल करेगा आप रीलॉगिन कीजिए ऐप को, फिर चेक करके देखिए सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका होगा। तो ये एक कंप्लीट सॉल्यूशन है जो कि आप यहाँ पे फॉलो करके अपना प्रॉब्लम फिक्स कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.